neet की परीक्षाओं को लेकर जो हो रहा है उससे स्टूडेंट्स जो हैं वो चिंता में हैं, उनको डर लग रहा है कि आगे अब क्या होगा और लाजमी भी है।
जब पाँच मई को neet का EXAM हुआ, उसी दिन पता चल गया था कि बहुत सारे सेंटर्स में क्वेश्चन पेपर बहुत लेट पहुँचे थे और बहुत सारे एग्जामिनेशन सेंटर पे पेपर सॉल्वर्स पेपर सॉल्वर्स यानी कैंडिडेट की जगह कोई और EXAM देने आया था। जब ऐसी गड़बड़ियाँ पाँच मई को ही देखने में आई थी तो तभी कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? जब चार जून को ये जो रिजल्ट निकाला गया, उसमें भी बहुत सारी गड़बड़ियाँ पाई गई, जैसे कि ग्रेस मार्किंग की गई, पर ये नहीं बताया गया कि किस क्राइटेरिया पे वो ग्रेस मार्किंग की गई है। इतना डिफिकल्ट EXAM जिसको क्रैक करना ही बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, उसमें 720 में से 720 मार्क्स 67 स्टूडेंट्स के आ रहे हैं और उसमें एक ही सेंटर से मल्टीपल टॉपर्स कैसे निकल रहे हैं, ये दिखाया जाता है कि nta ये EXAM ठीक से नहीं कंडक्ट करवा पा रहा है।
neet की परीक्षाओं को लेकर जो हो रहा है उससे स्टूडेंट्स जो हैं वो चिंता में हैं, उनको डर लग रहा है कि आगे अब क्या होगा और लाजमी भी है क्योंकि बच्चों के साथ साथ उनके अभिभावक जो होते हैं वो भी बहुत मेहनत करते हैं और उसके बाद परीक्षा देने जाते हैं और जो हुआ है उसको लेकर हर कोई सकते में है। हमारे साथ दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन की सेक्रेटरी हैं Aparajita जी, उनसे हम बात करते हैं क्योंकि आपने प्रोटेस्ट भी किया था इसी को लेकर, क्योंकि छात्रों के भविष्य का ये सवाल है। तो पहला मेरा सवाल आपसे ये है कि इसका जिम्मेदार जो ये हुआ है, इसका जिम्मेदार आप किसको मानती हैं?
इसका जिम्मेदार nta है, क्योंकि जब पाँच मई को neet का EXAM हुआ, उसी दिन पता चल गया था कि बहुत सारे सेंटर्स में क्वेश्चन पेपर बहुत लेट पहुँचे थे और बहुत सारे एग्जामिनेशन सेंटर पे पेपर सॉल्वर्स पेपर सॉल्वर्स यानी कैंडिडेट की जगह कोई और EXAM देने आया था। जब ऐसी गड़बड़ियाँ पाँच मई को ही देखने में आई थी तो तभी कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? उसके बाद में जब चार जून को ये जो रिजल्ट निकाला गया, उसमें भी बहुत सारी गड़बड़ियाँ पाई गई, जैसे कि ग्रेस मार्किंग की गई, पर ये नहीं बताया गया कि किस क्राइटेरिया पे वो ग्रेस मार्किंग की गई है। उसके बाद में ऐसे 67 स्टूडेंट्स जो टॉपर हैं, ऐसा कभी भी नहीं आज तक की हुआ है किसी भी EXAM में, और ये पहली बार हो रहा है। neet जैसे इतना डिफिकल्ट EXAM जिसको क्रैक करना ही बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, उसमें 720 में से 720 मार्क्स 67 स्टूडेंट्स के आ रहे हैं और उसमें एक ही सेंटर से मल्टीपल टॉपर्स कैसे निकल रहे हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा इसमें nta की आ, ये दिखाया जाता है कि nta ये EXAM ठीक से नहीं कंडक्ट करवा पा रहा है और क्या कौन जिम्मेदारी लेगा जो स्टूडेंट्स हैं जो मेंटल मेंटली टॉर्चर हो रहे हैं इन सब चीज़ों से। ग्रेस मार्क आप दे दे रहे हैं, उसका कोई क्राइटेरिया नहीं रख रह रहा है। और neet जैसे इतने डिफिकल्ट EXAM है जिसमें स्टूडेंट्स अपने बहुत सारे प्रीशियस ईयर्स सिर्फ पढ़ाई में लगा देते हैं, उसकी वजह से उनको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स होती हैं, बहुत सारे सुसाइड अटेम्प्ट्स आप देख रहे हैं कोटा जैसी जगह पे बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो उसकी जिम्मेदारी कौन ले रहा है, तो ये जानना चाहते हैं। और एबीवीपी और डूसू ने साथ में मिलके प्रोटेस्ट भी किया था nta ऑफिस के बाहर। तो हमारी यही मांग है कि ऐसा जब neet में घोटाला हो रहा है तो उसमें सीबीआई जाँच ज़रूर हो।
लेकिन आप इसका जिम्मेदार NTA को मानते हैं, तो आप सीबीआई जांच की बा, बात कर रहे हैं, क्या आप NTA को भंग करने के लिए कहेंगे?
अभी फ़िलहाल के लिए हम ये चाहते हैं कि सीबीआई की जांच हो, क्योंकि जो स्टूडेंट्स हैं वो तो अपने अभी जो फ्यूचर में आने वाले हैं तो बहुत ज़्यादा परेशान है इस चीज़ को लेके कि उनको एक्सपेक्टेशंस कुछ और थी। उन्होंने जब आंसर की से चीज़ें मिलाई भी थी तब भी उनका रिजल्ट कुछ और आ रहा था और बाद में जो फाइनल रिजल्ट आया वो कुछ और था, तो उससे स्टूडेंट्स जो है वो स्ट्रेस में है। अगर स्टूडेंट्स को लगता है कि NTA को भंग करने से उनकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो हाँ, हम इस चीज़ के साथ में हैं।
ठीक है, आपको आपको क्या लगता है कि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, ये NTA के जो अफसर हैं, जो जैसे हुआ है, मतलब स्टूडेंट्स के भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है, क्या ऐसे इन लोगों की वजह से सरकार की छवि भी खराब हुई?
NTA अगर इस चीज़ में कोई एक कड़क डिसीजन नहीं लेती है और जो स्टूडेंट्स परेशान हो रहे हैं उनको सॉल्व नहीं करती है, ठीक से मेजर्स नहीं लेती है, तो हाँ कहीं ना कहीं इस चीज़ में बहुत ज़्यादा गलती है NTA की भी, और स्टूडेंट्स के फ्यूचर के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स का फ्यूचर एट स्टेक है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, और बहुत सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनके करियर का सवाल है इस टाइम पे। ये बहुत ही ज़्यादा प्रीशियस टाइम होता है जब ट्वेल्थ पास करके स्टूडेंट तैयारी कर रहा होता है किसी भी कॉम्पिटेटिव EXAM के लिए, तो वो एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ईयर्स होते हैं उसको करियर डिसीजन मेकिंग में। तो कहीं ना कहीं युवा, बहुत सारे युवाओं का फ्यूचर बर्बाद होगा इस चीज़ के लिए। तो अगर NTA इसमें कोई भी मेजर्स नहीं लेती है तो हाँ NTA की बहुत ज़्यादा बड़ी गलती होगी और कहीं ना कहीं इस पे सरकार की भी छवि खराब हो सकती है।
आ, बच्चों के भविष्य के साथ ये खिलवाड़ सरासर माना जाएगा। आ, आपको क्या लगता है कि ये जो चीज़ें हो रही हैं, विपक्षी पार्टियां जो हैं वो मुद्दे को पूरी तरीके से हाईजैक कर रही हैं इसको, क्योंकि बच्चों के भविष्य से रिलेटेड इसमें सवाल है, लेकिन इसको पॉलिटिसाइज वो कर रही हैं, तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे? बेसिकली राहुल गांधी, प्रियंका गांधी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर भी पोस्ट किया था, तो ये क्यों हो रहा है?
ये पॉलिटिसाइज करने का मुद्दा वो लोग चलाते रहते हैं, उनके पास में कोई भी सोल्यूशन नहीं है, उन्होंने कभी भी सोल्यूशन की बात नहीं की। वो प्रॉब्लम्स बोलते रहते हैं, बोलते रहते बोलते रहते बोलते रहते हैं, बट कभी सोल्यूशन जो स्टूडेंट्स चाहते हैं उनकी मांगे क्या है उन पे उनको उनसे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिसाइज करना चाहते हैं इस मुद्दे को। हम लोग यहाँ पे जा रहे हैं कि सीबीआई की कड़ी से कड़ी जाँच हो, जब तक कि ठीक से कोई वो लोग ग्रेस मार्क कैसे दे रहे हैं इसका कोई भी स्कीम नहीं निकालते या फिर मार्किंग स्कीम अगर नहीं निकालते हैं तो उन स्टूडेंट्स का एडमिशन नहीं लिया जाए ग्रेस मार्क्स पे। इन चीज़ों की मांग कर रहे हैं NTA से, पर वहाँ पे वो लोग विपक्षी दल सिर्फ और सिर्फ इसको एक मुद्दा पॉलिटिसाइज करने के लिए बना रहा है। इवन यहाँ तक कि किसी भी सोल्यूशन के लिए वो बात नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ सरकार को ब्लेम करना, जैसा कि उनका ब्लेम गेम का काम है वही कर रहे हैं, बट कोई प्रॉपर मेजर उनको स्टूडेंट से मतलब नहीं है, स्टूडेंट्स क्या चाहते हैं इस चीज़ से भी नहीं मतलब है।
वो स्टूडेंट से मिल भी नहीं रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिसाइज कर रहे हैं। तो मैं इस पॉलिटिसाइजेशन के खिलाफ हूँ जो स्टूडेंट्स के लिए वो कर रहे हैं। वो स्टूडेंट से मिले, उनकी प्रॉब्लम क्या है, उसके सोल्यूशन पे आए, जो हम लोग कर रहे हैं कि क्या सोल्यूशन हो सकता है इस चीज़ का, और जो स्टूडेंट्स हैं उनका फ्यूचर एक स्टेक ना हो, तो इस चीज़ के लिए मांगे करें तो हाँ वो जायज़ भी लगे, पर वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिसाइज कर रहे हैं इस चीज़।
जाँच कमेटी भी बनाई गई है NTA की तरफ से, क्या उससे संतुष्ट हैं आप?
जाँच कमेटी बनाई गई है, बट क्योंकि हम लोगों ने भी अपने कुछ मेजर्स दिए हैं, बट सीबीआई की इसमें जाँच ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे सेंटर्स पे हम लोगों ने देखा कि चीटिंग के केसेस सामने आए हैं, जहाँ पे पेपर सॉल्वर्स पाए गए हैं, और ऐसी चीज़ें अगर हो रही हैं किसी भी रिमोट एरियाज़ में, अगर बहुत सारे सेंटर्स होते हैं जहाँ पे ऐसी चीज़ें पाई गई हैं, तो ऐसे कितने सेंटर्स हैं जहाँ पे ये चीज़ें पाई गई हैं और कितने एफआईआर हुए हैं। इसीलिए हम लोग प्रॉपर सीबीआई की इस पे जांच चाहते हैं कि ये ना हो कि बाद में स्टूडेंट्स इस चीज़ की वजह से परेशान हो कि उनको कॉलेजेस नहीं मिले। जो डिजर्विंग स्टूडेंट्स हैं, जिनको NEET में आना चाहिए, उनको ना मिलके सीट किसी और को जा रही है जो सिर्फ और सिर्फ चीटिंग के माध्यम से आ रहे हैं। तो हम इसीलिए चाहते हैं कि इस पर सीबीआई जाँच हो कि ऐसे कितने सेंटर्स हैं जहाँ पे ये चीज़ हो रही है, उन लोगों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिले, क्योंकि वो हमारे युवाओं का फ्यूचर बर्बाद कर रहे हैं। और आगे NEET ऐसा प्रोफेशन है, मेडिकल मेडिकल मतलब भगवान के रूप होते हैं डॉक्टर्स, कोविड में आपने देखा ही होगा। तो अगर वहाँ पे ऐसे लोग जा रहे हैं जो नॉन डिजर्विंग है, तो सिर्फ और सिर्फ आ, उन स्टूडेंट्स का ही फ्यूचर एट स्टेक नहीं है, बहुत सारी पब्लिक जो उन डॉक्टर्स से अपना इलाज कराने जाएगी उनका भी आ, उनकी लाइफ उनके हाथों में रहेगी।
बिल्कुल, और ये ज़रूरी है कि कम से कम जो डिजर्विंग कैंडिडेट्स हैं वो वहाँ तक पहुँचे, ना कि इस तरीके से जाएँ। तो अब आप क्या कहेंगी, क्या दोबारा परीक्षा कराने की मांग कर रही हैं?
अभी फ़िलहाल हमारा ये आ, मत चल रहा है कि सीबीआई की जांच हो, अगर ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ऐसे कुछ केसेस हमारे सामने आए हैं, कुछ एफआईआरस भी हुई हैं, पर अगर सीबीआई इसको अपने हाथ में लेगी तो हम लोग एक सेंट्रलाइज्ड वे में देखेंगे कि कहाँ कहाँ पे ये सारी चीज़ें हुई हैं, कितनी रेशियो में गड़बड़ी हुई है, और अगर ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो NEET का EXAM दे चुके हैं, वो कहीं ना कहीं अपने दूसरे प्रोफेशन में भी जा रहे हैं, तो अगर NEET का फिर से रिकंडक्ट कराएँगे हम लोग EXAM, तो वो किस टाइम तक की होगा, उसके बाद में उनका जो एकेडमिक कैलेंडर होगा वो कहाँ तक की जाएगा, तो इस पे भी बहुत सोच विचार की ज़रूरत पड़ेगी। तो उसके बिना ही अगर ये मेजर्स पहले ही ले लिए जाएं और जितने भी लोग इस धांधलेबाजी में उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिले, इस चीज़ की हम लोग मांग कर रहे हैं। पर ज़रूरत पड़ने में अगर NEET फिर से रिकंडक्ट करवाना पड़े तो फिर हम लोग उसकी भी मांग करेंगे।
तो कुल मिला के अब आप क्या चाहते हैं?
हम ये चाहते हैं कि इस पे सीबीआई की जांच हो, जितने भी लोग इस घोटाले में पाए जाएं उन पे कड़ी से कड़ी सज़ा हो, जितने भी अगर स्टूडेंट्स ने पेपर सॉल्वर्स जैसी चीज़ें यूज़ की हैं उनको बैन किया जाए NEET दोबारा देने से, और ये मेजर्स ज़रूर से ज़रूर लेने चाहिए, गवर्नमेंट को भी स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए, क्योंकि बच्चों का भविष्य, जो स्टूडेंट्स का भविष्य है, दैट इज़ एट स्टेक.
बहुत बहुत शुक्रिया Aparajita जी हमारे साथ बात करने के लिए। और ये ज़रूरी भी है आवाज़ उठाना, क्योंकि ये बच्चों के भविष्य तो है ही, जो बच्चे इतनी मेहनत करते हैं, उनके पेरेंट्स इतनी मेहनत करते हैं, बल्कि जो देश की जनता है जिनका इलाज डॉक्टर्स करते हैं, उनकी लाइफ भी इससे रिस्क पर आ जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए।